नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्रागत थे मैं श्राजशी वालों दोस्तों अगले 15 दिनों के अंदर गरों की जो इस्तितीव बन रही है गरों की जो शंकेत है यह श्मयावधी में आपको एक दिवे महिला शे बात करने का उजवल मौका प्राप्त हो शकते हैं जिया दोस्तों और अगर आप इनके बातों में आ गए तो दोस्तों यह महिला यह देवी आपको राजा की गद्धी तक लेकर साएगा जहां से आपका जीवन बिल्कुल ही बदलने वाले होंगे जिया दोस्तों आज का यह वीडियो आप शबी के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्पूर रहने वाले हैं शुरू से लेकर अंदर तक देखना आपका अदाय तो होगा जह दोस्तों अगर आप आज की इस वीडियो को शुरू से लेकर अंदर तक देख लेंगे तो दोस्तों आपको बता दें कि अब आपके जुनकाल में जो भी शमस्या है यों कहें तो पिछले शमे से आप जिन पस्ततियों से जूज रहे हैं दोस्तों ने शबी शे आपको मुक्ती तो मिलेगी शाथ याने वाला शमे आपके लिए खुश्यों को भी लेकर आने वाले होंगी जो दोस्तों कहने का ताथ पर यही है कि वीडियो में बताएगे हरे एक छोटी शीवद आपके लिए बहुत ही ज्यादा महत्पुन होंगी इन्हें शुरू से लेकर अंदर तक जरूर देखिएगा जो दोस्तों में आप शबी महत्पुन जरकारी को जानेंगे कि यह अगले पंदरों दिनों के अंदर जो यह दीब महिला है आपको किस छेतर में मिलने वाली है कि यह आप इनकी पहचान कर सकते हैं और इनकी आने शिया आपको कौन से छेतरों में लाब होंगी क्या कि दारम होते हैं शुरू होने वाले हैं शारत दोसों इनमें आप जाने कि कि आपके घर की महौल में पारिजुन में क्या क्या बदला होंगे तो दोस्तों अंतर दक देखिए गा उश्रे पहले दोस्तों जो भी वक्त वीडियो को लाइक करके कमेंड बॉक्श में सच्चे मन स जय माता दे लिखेगा गुरुजी का और माता रानी का श्रीदा शिरबात पर आपकरेगा तो मित्रों जरूर लिखेगा और यदि आप चनल पर भी नए हैं तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें शादे बैल आइकन को प्रेश करके ओल पर श्रेट कर दें तो ऐ भी आपके छवी और अधिक निक्रिएगी दोस्तों जीवन के प्रतिश शकार्त्मक्द दिश्चिकोन आपको माणशिक हो रूप से और शार्णी रूप से स्वस्त रखेगा इसको प्राहत दोस्तों यह श्मय अगर आपकी शावधानी को लेकर बात करें तो दोस्तों ये शुमय धन से समझेत किसी भी परकार के लेंद देन में शावधनी रखें शाथी धोका हो शकता है दोस्तों और आप किशी आर्थिक प्रिशानी में भी इनसे उलज जाएंगे भुमिशमंदी जो भी ख्रेत पुरोत करते शुमय कागजदों की अच्छी तरह से जांच है तरह होंगे इसको प्रांदी दोस्तों यशुमय आपके लिए जो समयूंगे आपको बता दें कि आपके बीचारी आपके दूस्मर बने रहेंगे हर किशी व्यक्ति के बारे में नकार्तमग होना आपको अपने यह अंदर नकार्तमगता भी दिखा शकता है दोस्तों इस दुँआ दोब्रा होवी गलतियों की जिमेदारी उठाना आपको यश्मेच सिखना होगा इसको परांथ दोस्तों यश्मेच आपको बदा दें कि दोस्तों भावनों की बजाए चोतराई और बिवेक्षी काम आपको लेना चाहिए परस्तिती जो है आपके पक्ष में कार कर दोस्तों बच्चों की किलकारी शुमंदी कोई सुप सुचना भी यश में घर में मिल सकता है जिससे उच्छा भरा महौल भी रहेगा शाथी दोस्तों किसी अटके वे काम को पुरा करने में भी यश में आप सक्चम रहेंगी इसको प्रांदोसों ये शमय आपको बिदा दें कि किसी भी योजना को बनाने शेप पहले उस पर भली बांती विचार अवश्च कर लें बहतर होगा कि दोस्तों घर के सबी सदस्यों की सलाह आप जरूर ले ले दोस्तों पेसे के मामले में किसी भी पर भी यश में विश्वास ना रखें खुद पर ही और फिर सभी गत्युदियों को आप अपने तरीके से समालें यह आपके लिए बैतर होंगे इसको प्रांद दोस्तों यश्मे आपके लिए श्मे होंगे फिर अपने लक्ष कोई बारे में सोचना आपके लिए अच्छा रहेगा इसको प्रांदोस्तों यश्मय आपके लिए सुनोंगी आपको बता दें कि दोस्तों यश्मय घर के नविक्रन अथवा रख रकाव शमंदी यजनाओं पर विजार विवश हो सकता है किसी समाजी करति दियों में भी आपका एश्मय महत्पून योगदान होने से आपका मान समान भी यश्मय बढ़ने वाला है इसको प्रांदोस्तों अगर घर या पिर वहां शमंदी खरेदारी की यजनाओं बन रही है तो दोस्तों उसके लिए जो समय होंगे समय अनुकूल है इसको बदलाव लाने के लिए कुछ आत्म चंटन भी आप यहां करें इसकूल प्रांदोस्तों यह महत् remainder Gegen आपको बना दे कि दोस्तों आपको अपनी गलती शुदार्मय का ऊश्वर में प्रापत होंगा इसलिए अपने दावरा हुए कामों को डिय औरत कामPlease करने के लिए नए का अपने परवार के लिए किसी प्रकार के मुद्दे पर विचार मस आपका हो सकता है तथा बच्चों की उत्तन विचारों की वज़े से उनकी शाहरना होगी भूमिशमंदी कारियों में भी अगर कि निवेश करने की आप प्लानिंग कर रहे हैं एक प्लानिंग कई दिनों से च सकार्तमों बना कर रखें कभी कभी आपका संक्रावनों सभाव दूसरों के लिए प्रिशानी का कारण भी बच्च रखता है यह अवर के बेकार की तुद्यों में शमी नश्ट ना करके अपने केरियर शमंदी युजनाओं पर ध्यान भोकस करें इसलिए आपके भरश के ल काराफ करने की सोच रखकर आगे बढ़ें दूसरों आपको आपके अंदर की सच्चाई और काम के परतिर निश्टा को आगे बढ़ाना चाहिए इसका अगर आपकी केरियर को लेकर बात करें तो दोस्तों यह वाई शाय चलिए आपको बता दें कि यह भीने में लंदेन के जो समय होंगे पक्के बिल का इस्तमाल करें क्योंकि दोस्तों यश में किसी भी तरकी इनक्वारी के अशंका बन रही है डिटेल की अपयक्छा हॉलसेल कारे ज्यादा शबल रहेंगे यश में ऑफिस का महाल जो है बहुत ही शांती पूर रहेगा इसको परां दोस्तों आपके केरियर के लिए जो समय होंगे आपको बता दें कि यश में कारी शेतर में कुछ खास फेसले लेने में दिक्कत महसूस हो सकती है दोस्तों बहुत होगा कि कुछ भी नया शुरू करने की अपयक्छा अभी वर्तमार पर ही अपना ध्यान को आपको फोकस करें नोकरी पेशा व शावधनी रखने से आपके कारे निर्विघत ने पूरे हो जाएंगे दोस्तों कारे स्तल फर इस टाप की वेतिदियों पर ध्यान देना भी आपके लिए जरूरी होगा इसको प्रांतों यह श्मी मार्केटिंग वपिर शम पर शुत्रों को और अधिक मजूत करने का श्मय होगा दोस्तों आपको बता दें कि यह शंपरक शुद्र आपके भुष्ष के लिए बहुत ही मैंत्पुर शाब्ट होंगे तो दोस्तों इन पर जरूर ध्यान दें इसको परांद दोस्तों यह अगर आपकी लवलाइब को बात करें तो दोस्तों यह अपने वैस्टम समय में परिवार के लिए कुछ हमे निकलना आप जिस मदों को मदूर रखेगा तथा परिवार में भी खुशीयालि भरा वातर हो satisf नहीं का लें इसको प्रांद से यह में आपके लवलाइब के लिए बहतर होंगी दोस्तों आपको बता दें कि जिवन शाती के शात उचीत तालमिल बिठा कर रखने के लिए आपको शयुग आवश्चक है विवातर शमन्नों से धूरी बना कर रखें ये आपके यसमे लव लाइप के लिए बैतर होंगे इसको प्राम दोस्तों ये शमे आपके लव लाइप के लिए शमय होगे दोस्तों आपको बता दें कि पती पद्ली दोनों ही वैस्ता की विज़र से घर पर शमय नहीं देपाएंगे प्रंतु घर का महौल जो एक खुशनमा बना रहेगा किशी भी परकार की चिंता ना करें इसको ब्राद दोस्तों यश मेंगर आपकी स्वास त्यानिस सहत को लेकर बात करें तो दोस्तों अत्यदीक काम के वज़े से आपका जो शौभा हो है उनमें चिर्चिडा पन हो शकता है दोस्तों मेट्रेशन या फिर योगा करना यश में आपके शमस्या का उचित निवारन होगा तो दोस्तों इन पर जरू ध्यान दें इसको ब्राद दोस्तों यश में आपके स्वास के लिए समयोंगे खांसे जुखांग वो फिर बुखार जिसी प्रेशानी पर रह सकती है लपरवाई ना करें तथा उची दिलाच यह समय जरूर ले पर दोस्तों यश्व में आपके स्वास के लिए समय होगी आपको बता दें कि स्वास अंत तक ठीक होगा किसी परकार की चिंता ना करें पर दोस्तों लापरवाई भरतना इसमें आपके लिए उचित नहीं होगे और इन सबी चीजों का ध्यान जरूर रखें यह आपके स्वास के लिए ही बहतर होगे दोस्तों यह शुमें आपको कौन से उपायों को करना चाहिए दोस्तों आपको बदा दें यदि कन्या के बाद पुद्र की काम ना हो तो दोस्तों आपको यह शुमें इन उपायों को करना चाहिए आपको बदा दें कि उत्पन हुवी करन्या का विद्धीवत पूजन करें उसे नमस्कार करें और बंदू-बंदू को खीर खिलाएं और जले भी आप शाथ में खिलाएं तो दोस्तों आप यह शुमिया इनुपायों को जरू करें यह आपके लिए भागिश्वाली रहने वा आप रहने कि आपकाम करें यह शाथ हिर यह झाले नहीं कि उत्पन हो धाद मेंदूबाएं।